हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे ek aadmi के नाम से kitne bank account आप खुलवा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बताएँगे आप जो है अपने नाम से मैक्सिमम kitne bank account खुलवा सकते हैं, ज़्यादा अकाउंट खोलने पर क्या problem होगा, तो आज की इस वीडियो में आपको बताएँगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों अब आपको बताता हूँ कि bank account के बारे में। तो दोस्तों इंडिया में जितने भी bank account है, आप चाहे तो अपने हिसाब से सभी bank account में खाता ओपन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपका जो अकाउंट है, आपके पास मान लीजिए स्टेट बैंक का अकाउंट है या बैंक ऑफ इंडिया का है या पंजाब नेशनल बैंक का है, ठीक है, तो आप तो सभी बैंक में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लेकिन जब आप नेट बैंकिंग या अगर गूगल पे फ़ोन पे चलाना चाहते हैं तो उसमें आपको समस्या आएगी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है ज़्यादा bank account खोलने पे। तो देखो बैंक का मतलब ये नहीं है कि आप जो है अपना नाम से जो है चार ही bank account खोलो, आप पाँच ही bank account खोलो, नहीं, आप चाहे तो जितने चाहे उतने अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ज़्यादा bank account आपके नाम से रहने से समस्या ये होता है कि आपको जो है हर bank account में मेंटेनेंस चार्ज देना पड़ता है, मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप अपने मान लीजिए हमारे पास पाँच bank account, ठीक है, और हमने पाँच bank account में मेंटेन नहीं किया बैलेंस को, तो हमारे ऊपर जो है पेनल्टी चार्ज लिया जाएगा, ठीक है। पेनल्टी चार्ज नहीं देने पे हमारे अकाउंट में निगेटिव बैलेंस हो सकता है और निगेटिव बैलेंस होने पे आपको जो है इसका नोटिस भी आएगा। तो इसलिए आप जो है अपने पाँच अकाउंट, दस अकाउंट, बीस अकाउंट भी रखो, कोई समस्या नहीं होगा, ठीक है। लेकिन आप जो है मेंटेन चार्ज हर एक बैंक का अलग-अलग होता है, सभी बैंकों ने अपना अपना रूल बना के रखा है। कोई बैंक जो है ब्याज दर जो है सिक्स पॉइंट सेवन फाइव देता है, कोई फोर पॉइंट फाइव देता है, कोई सिक्स पॉइंट फाइव देता है, कोई सेवन पॉइंट फाइव देता है। तो अपने अपने हिसाब से जो है सभी बैंक आपको जो है यहाँ पे जो परसेंटेज देता है, तो आपको सभी बैंकों ने अपने हिसाब से यहाँ पे पेनल्टी चार्ज भी लगा सकता है। सभी बैंकों ने अपने हिसाब से जो है मेंटेन चार्ज भी रख सकता है, ठीक है। कोई बैंक ने हज़ार रुपये का मेंटेन चार्ज रखा है, किसी ने यहाँ पे जो है पाँच हज़ार का मेंटेन चार्ज रखा है। तो अलग-अलग तरीके से सभी बैंकों ने अपना रूल को रखा है। तो ज़्यादा बैंक, bank account रखने से आपको ये समस्या हो सकता है। लेकिन आपको ये जो है bank account कितने खुला सकते हैं, ऐसा कोई कहीं पे लिखा नहीं है कि आप जो है सिर्फ तीन ही bank account खुलाए हो, सिर्फ आप जो है यहाँ पे पाँच ही bank account खुलाओ। जितने बैंक है सो सारे बैंक में आप जो है अपना अकाउंट खोल सकते हो। लेकिन जो समस्या होने वाला था वो मैंने आपको बता दिया है, तो आप समझ सकते हो आप क्या करना चाहते हो, kitne bank account में ओपन करना चाहते हो, कितने बैंक में जो है मेंटेनेंस चार्ज देना चाहते हो, कितने बैंक को पेनल्टी चार्ज देना चाहते हो, तो ये आप पे डिपेंड करता है। तो गाइज मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये काम की जानकारी है, सभी को जानकारी होना बहुत ज़रूरी है।